हलो, I welcome you all to lecture 33 और ये lecture रहेगा about invention और उनके inventor के related जो invention और inventor है ये by thousands में है बट यहाँ पे cable और cable हम important देखेंगे और वो ही हम देखेंगे जो almost last 10 years में पूछेगे हैं कहाँ पे staff selection RR, BFCI, NDA, JKSSB में तो चलिए यहाँ पे start करते हैं अपने lecture को पहले हमें देखना होगा कि invention क्या ह होती है और discovery क्या होती है invention होती है अगर कोई नहीं चीज को पहली बार invent किया जाई है यानि कि वो पहली बार जनम ले वो चीज तो वो होती है invention discovery क्या होती है discovery में होता है कि वो चीज पहले से ही मोजूद होती है but we came to know about it first time तो हम पहली बार इसके बारे में जानते हैं but वो च चीज पहले से ही मौजूद रहती है तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहां पर पहला है यहां पर atom bomb atom bomb बाई invent किया जूलियक्स रोबर्ट ने तो लास्ट लेक्चर में हमने देखा energy के लेक्चर में atom bomb हमने पढ़ा atomic reactor पढ़ा radium polynium पढ़ा वहां पर अच्छे से तो इसलिए मैंने पहले ही लेक्चर में जब हमने पढ़ा था वहां पर मैंने मेंशन किया जो inventor और invention है यह हम लास्ट में cover-up करेंगे तो atom bomb जो कि वह करता है फिशन पे यह किया इन्वेंटर जूलियर स्रोबर्ट ने और atomic reactor यह किया बढ़ा एर एन्रीको फोर्मी ने next हो गया radium और polynium जो कि कहां पर यूज होते हैं atomic reactor में भी और atom bomb में भी यह किया Mary and Perry Curie ने next हो गया revolver काफी important यह किया Samuel Collett ने next हो गया dynamite यह किया Alfred Nobel क्योंकि इनके नाम बे ही noble prize दिया जाता है और dynamite जो हम देखते हैं जर्नली कांपे blasting के लिए यूज होता है जर्नली tunnels में next हो गया radio रेडियो किया गिलमोट मारकोनी ने next FM radio FM क्या होता है FM होता है भाई frequency modulation AM होता है FM होता है यह जर्नली कहांपे electronics के चप्र में देखा जाता है Electronics Engineering में पढ़ा जाता है तो यह किया बाई Edward H. Armstrong ने next है यहाँ यहाँ पे टेलिविजिन टेलिविजिन की यह जौन लॉगियो बर्ड ने टेलेफोन काफी important यह बच्पन में ही पढ़ा हुआ होता है टेलेफोन और बलब टेलेफोन किया Alexandra Graham Bell ने और बलब किया Thomas Elva Edison ने next electric iron यह की Henry सेली ने electric motor दो टाइब के होते हैं AC and DC बड़ हमारे लिए important है AC और electric motor कहां पे हमने पढ़ा हमने यह पढ़ा magnetic effect subcurrent और हमने देखा magnetic field का unit क्या होता है वो होता है टेसला तो electric motor जो invent किया यह किया निकोला टेसला ने यह आद रहे क्योंकि electric motor कहां पे पणना हमने magnetic field तो next and electric battery की Alex और वोल्टा ने तो वोल्टा यह याद रहे क्योंकि battery कि देती है बैटरी देती है भई हमें voltage mantra to negative तो वहां एलेक्टरोंज जवाइस में ही पढ़ा जाता है तो ये किया निक होलो नाइक ने रिख़ ओगया कल्कुलेटर अपने कंप्यूटर की बुक में भी देखा होगा या पढ़ा होगा ये किया वई बिलेश पास्कल ने कियोंकि ये वर्क करता था प्रेशर पे तो नेक्स हो गया यह पर टाइप राइटर किया Christopher Scholes ने एर कंडिशनर ये किया Willis Karrier ने printing press ये बाच्वन में ही पड़ा हुआ होता है ये की John Gutenberg ने एलेक्ट्रिक टेलिग्राफ ये किया Samuel Abbey मोर्शे ने नेक्स्ट हो गी वहाइन दो टाइप की बनाई गई थी एक तो वह जो स्टीम पे रन कर दी थी दूसरी गैसलीन पर इंपोर्टन क्या है यहां पर गैसलीन जो पैट्रोल डीजल वगेरा पर चल दी थी तो वह पहली बार बनाई कारल बैंस ने नेक्स्ट हो गया ग्रामोफ़ों भी थाऊंस एल्वा आड़िशन की ही इंवेंशन है नेक्स्ट हो गया सिस्मोग्राफ должен काफी बार पूचा गया है यह के मेजर करता है earth quick की intensity को यह magnitude को तो यह किया भाई lugging palmiery में next हो गया fountain pen जो की capillary action पे work करता है जो कहां पे हम पढ़ते हैं fillywood mechanics में तो यह किया भाई waterman ने next हो गया vacuum flux जो हमारी गारूं में होती है तो यह की जैमस देवर ने next safety pin again important काफी बार पूचा गया है यह की walter hunt ने next stainless steel जो की एक important reinforcement यह चीज रहती है कहां पे इसकी काफी application है कहां पे structural engineering में और जो stainless steel होती है यह होती है बाई alloy of iron और यह बनी हुई होती है iron plus chromium plus nickel और molly budynium तो यह बाई पहली बार दी Harry barely ने next हो गया telescope telescope किया है ने next microscope microscope किया जैरिश जैंशम ने next gas turbine जो की turbine हमने देखे कहां में last lecture में काफी important रहते हैं turbine क्योंकि यह connected रहते हैं with generator और यह फिर generator को rotate कराते हैं तो यह किया पहली बार john barber ने इन्वेंट ने next हो गया barometer barometer किया टेरोसिली ने तो यह काफी बार पुछा गया कि barometer किसी invention है तो वो है टोरसिली की next mercury thermometer और जो mercury thermometer यह किया है बाई Fahrenheit ने क्योंकि Fahrenheit ने क्या किया mercury thermometer यह भी important है atom atom किया बाई डेमोक्रेट्स ने और काफी बच्चों को confusion रहता है कि वो डालतन ने किया बट पहली बार किसने बोला किसने discovery की atom के related तो वो की डेमोक्रेट्स ने फिर आफ्टर 200 years फिर आई बाई डालतन atomic theory बट उससे पहली बताया गया था डेमोक्रेट्स के द्वरा कि atom होता है next हो गया electron electron क्या जेजे थॉम्शन ने ठीक proton रदर फोर्ड ने neutron चाडविक ने radio activity काफी important radio activity की हैंडरी बैक्यूरल ने और जो बैक्यूरल है यह रहता है unit of radio activity यह क्या है unit of radio activity next होगी थे theory of relativity जो की काफी important है physics में तो यह भाई पहली बार जिस्कावर की Albert Einstein ने next हो गया X-ray काफी बार पूचा गया है जेके SSB के paper में भी और RRB स्टाप सेलेक्शन के paper में B की X-ray पहली बार जिस्कावर की William और Routine गनने तो यह रहे कुछ important invention यह discovery related to physics तो चलिए अपने lecture को यही पर end करते हैं हम I hope कि आपकी preparation अच्छी हो रही होगी और जितना भी मैंने पढ़ाया है I think almost वो sufficient रहेगा वो क्या रहेगा आपके लिए sufficient आप खाली एक काम कीजिए आप खाली MCQs practice कीजिएगा और जो भी मैंने पढ़ाया है उसके note maintain कीजिएगा बाई बाई टेक येर करते हैं